Bihar board 11th October मासिक परीक्षा का देख सकते हैं, फिजिक्स का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आ गया है। ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों बताऊंगा। इसका PDF कहां से डाउनलोड करना है यह भी बताऊंगा। बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है अक्टूबर मासिक परीक्षा का, पूरा रट के जाइएगा, यही आएगा, ठीक ना। 1 से 30 तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा, मात्र आपको 25 ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है। इसका सब्जेक्टिव भी मैं आपको बताऊंगा। पहला प्रश्न करा, पानी का तिक्र बिंदु है, पानी का त्रिक बिंदु है, तो इसका राइट आंसर जो है 1 का आपका सी हो जाएगा, 273.16 के यानी कि केल्विन। दूसरा प्रश्न करा, वह तापमान जिसका आंकिक मान सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने पर समान होता है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा -40 डिग्री। 3 नंबर प्रश्न करा, तांबे के प्लेट के बीच में एक छेद है, प्लेट को गर्म करने पर छेद का व्यास, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, सदैव बढ़ेगा। बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है अक्टूबर माह का, पूरा रट के जाइएगा। 7 नंबर का रहा है कि तांबे के प्लेट के बीच में एक छेद है, प्लेट को गर्म करने पर छेद का व्यास, तो छेद का व्यास तो 3 का ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए 3 का हम पहले भी बता दिए थे। 4 नंबर करा, पानी का उपयोग शीतलक के इसका पूरा प्रश्न नहीं दिख रहा है, आप लोग इतना तो मिला लीजिएगा एग्जाम में, उसके बाद आंसर लिखिएगा तो आंसर सी हो जाएगा। इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है, ठीक ना। बिल्कुल अक्टूबर का ओरिजिनल पेपर है, पूरा रट के जाइएगा। 5 नंबर का रहा है कि तरल अवस्था से गुजरे बिना ठोस अवस्था से वाष्प अवस्था में परिवर्तन कहलाता है, तो 5 का डी राइट आंसर हो जाएगा, ऊर्ध्वापातन। 6 नंबर का रहा है कि ऊष्मा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक संचारित करने में माध्यम की आवश्यकता निम्न में से किससे होती है, तो 6 का राइट आंसर जो होगा आपका, 6 का राइट आंसर सी हो जाएगा, विकिरण। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, 7 नंबर देखिए, अक्टूबर का है ना ओरिजिनल पेपर, अक्टूबर लिखा हुआ है ना OCT, ठीक ना। 7 नंबर का रहा है मिट्टी का घर गर्मियों में ठंडे और सर्दियों में गर्म होना होता है क्योंकि तो राइट आंसर भी हो जाएगा, मिट्टी सही नहीं दिख रहा है, तो 7 का राइट आंसर भी हो जाएगा, प्रश्न सही से नहीं दिख रहा है, 7 का राइट आंसर भी होगा। 8 नंबर का रहा है किसी गर्म वस्तु में निकलने वाली तापीय विकिरण किस वेग से चलता है, तो राइट आंसर 8 का आपका बिल्कुल डी हो जाएगा, 3.8 पर पावर 3.10 पर पावर 8 mm। 9 नंबर का रहा है उसमें उष्मापतिकी की का शून्यवां नियम किस अवधारणा को आगे बढ़ाता है? तो 9 का बिल्कुल राइट आंसर डी हो जाएगा, वाष्प। चलिए अगला प्रश्न 10 नंबर का रहा है कि आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है, तो 10 का ए राइट आंसर हो जाएगा, केवल तापमान पर। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए 11 नंबर कह रहा है कि रुद्रोष्म परिवर्तन में गैस के दिए गए द्रव्यमान के गैस के लिए दबाव और आयतन किस नियम के अनुसार परिवर्तित होते हैं? 11 का आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। 12 का रहा एक कर्नो इंजन भाप बिंदु और बर्फ बिंदु के बीच काम कर रहा है, इसकी दक्षता होगी, तो 12 का राइट आंसर सी हो जाएगा, 26.8%। 13 का रहा 25% दक्षता वाला एक रेफ्रिजरेटर का निष्पादन गुणांक होगा, तो 13 का राइट आंसर सी हो जाएगा 5, ठीक ना। बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, पूरा रट के जाइएगा। ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का पीडीएफ भी मैं आपको डाउनलोड करने बताऊंगा। 14 का रहा एक ताप इंजन की दक्षता एन है, यदि स्रोत और सिंक में प्रत्येक का तापमान 100 के है के कम किया जाता है तो इंजन की दक्षता है, तो बिल्कुल 14 का ए राइट आंसर हो जाएगा, बढ़ेगी। 15 का निम्नलिखित में कौन, 15 का ए राइट आंसर हो जाएगा गैस स्थिरांक। 16 का राय मेयर का सूत्र है, तो 16 का राइट आंसर 16 का ए हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए 17 करा यदि कोई आदर्श गैस किसी आरंभिक अवस्था से अंतिम अवस्था तक समतापीय प्रक्रिया से गुजरती है तो प्रक्रिया के दौरान आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है, तो 17 का सी राइट आंसर हो जाएगा DU बराबर 0। देखिए अक्टूबर लिखा हुआ है ना यहाँ, OCT अक्टूबर, अक्टूबर का ओरिजिनल पेपर है। 18 नंबर का है उष्मा गति के प्रथम नियम के अनुसार क्या होता है, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा उष्मा ना तो निकाय में प्रवेश करती है ना ही बाहर निकलती है। 19 नंबर का है तारे का रंग संकेत है इसके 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 जो है ना ताप का, सी राइट आंसर हो जाएगा। 20 नंबर का है यदि किसी निकाय में आयतन का संकुचन होता है तो निकाय द्वारा किया गया कार्य होता है, तो 20 का राइट आंसर 20 का बी हो जाएगा ऋणात्मक। देखिए थोड़ा पीडीएफ का क्वालिटी कम है, व्हाट्सएप पे भेजा गया था, इसलिए आप लोग वीडियो का क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। 21 नंबर का तापमान का SI मात्रक है, तापमान का SI मात्रक जो होता है वह केल्विन में होता है, के इसका राइट आंसर होगा। 22 का ताप क्षमता किन दो का गुणनफल है, तो 22 का राइट आंसर सी हो जाएगा, गुप्त ऊष्मा एवं पानी का आयतन, ठीक ना। चलिए 23 नंबर का तापीय संतुलन का तात्पर्य किसकी समानता से है? तो राइट आंसर 23 का आपका डी हो जाएगा, तापमान। उसके बाद देखिए 24 नंबर प्रश्न का रहा है कि गैस तापमापी तरल तापमापी से अधिक सुग्राही होती है क्योंकि गैस, तो बी राइट आंसर हो जाएगा कि विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है, ठीक ना। चलिए 25 नंबर देखिए क्या कह रहा है। 25 नंबर कह रहा है कि किसी वस्तु का तापीय विस्तार गुणांक निम्नलिखित में से किस गुण पर निर्भर करता है? तो 25 का सी राइट आंसर हो जाएगा ताप। 26 करा जब पानी को 0 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो उसका आयतन जो है पहले घटता है फिर बढ़ता है, सी राइट आंसर होगा। 27 करा झील के ऊपरी सतह का वायुमंडलीय तापमान -10 डिग्री सेल्सियस पर जमा हुआ है, उस समय झील के तल का तापमान साधारणतः होता है, तो 27 का सी हो जाएगा 4 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद देखिए 28 में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी घटना उत्क्रमणीय है? तो 28 का राइट आंसर ये हो जाएगा जलप्रपात। उसके बाद 28 हो गया, 29 का रहा है, देखिए अक्टूबर लिखा हुआ है ना, 29 का रहा है किसी ऊष्मा भंडार में जब एक निश्चित मात्रा में ऊष्मा निकाली जाती है तो उसका तापमान जो है स्थिर रहता है, सी राइट आंसर होगा। 30 का रहा है निम्नलिखित में किसकी बीमा ऊष्मा की बीमा के समान है? तो 30 का सी राइट आंसर हो जाएगा कार्य। अब चलिए ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का पीडीएफ हम आपको डाउनलोड करने बता देते हैं। सिंपल सा आपको पीडीएफ गूगल खोलना है। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए गूगल में सर्च करना है SK knowledge class, SK knowledge class लिख के सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर वेबसाइट आएगा skknowledgeclass.com, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करिएगा नेक्स्ट पेज खुलेगा। अब आपको ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ आंसर की वाला आपको टैब दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अप्लाई now का एक ऐड आएगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर यहाँ आपको लिखा हुआ मिलेगा 11th October monthly exam original question paper 2024, इस पर क्लिक करना है। नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ देखिए सभी का लगा दिए हैं, फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आके डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको केमिस्ट्री का भी डाउनलोड करना है तो केमिस्ट्री का भी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव लगा दिए, आके डाउनलोड कर लीजिएगा।